तो तो अब दोस्तों आज मैं आपको उताने वालों सेमसंग के मोभाल में एक प्रिणिस्टॉल सैटिंग होती है जो कि सटिंग एंदर आपको मिलती है इसका नाम है एक्सिदेंटर्ट टॉच पोटेक्शन दोस्तों यह सैटिंग होती क्या है और क्या उसका यूज और कैसे आप इसको इनेबल या डिसेबल कर सकते हैं तो उसके बाले मताने वाना दोस्तों सबसे वैली बात यह सेटिंग इसलिए होती है कभी आपका वाहिल आपने अपने परस या कोई बैग में रखा है जहां पर डार्क प्लेसे रहती है मतलब जहां अंधेरा जादा होता है तो वह है कोई फी लॉप नहीं लगा रगा तो फिव यह डार्क वाल आजागो आपने कभी देखा हो अ है आपने अनेसको नेबल करके रखा है तो आग嚇पको बताने वालु किसे इसको ऑन करेंगे कैसे आफ करेंगे और पहां यह आप को मिलने वाले तो चलनते मेरा g 2 SH अब जैसे में यहां से सेंसर में हाथ अड़ा दूंगा अब देखेंगे यह हड़ जाएगा यह हमेशा डार्क उस पर काम करता है अगर आपका मुबाइल जैम में रखा हुआ है कहीं बैग में रखा हुआ है तो यह इसलिए रहता है कि कोई फालतों के टचिस ना हो जिससे व हो डिस्प्ले में जाना है डिस्प्ले में जाएंगे तो आप नीचे की तरफ आएंगे आपको यह option मिल रहा होगा accidental touch protection आप देख रहे हैं by default यह on रहता है या कहीं किसी इसे मुबाइल में off रहता है आप देखेंगे इसमें लिखा भी हुआ है protect your phone from accidental touches which in dark place such a pocket और a bag आपको में touch कर सकता हूं touch हो जाएंगे अगर वो enable रहेगा तो मैं कहीं भी touch नहीं कर पहूंगा जब तक कि उसको unlock नहीं करूँगा अब देखेंगे कैसे अब जैसे मैं नहीं यह कर दिया है अब मैं अपने mobile को lock कर गया on करने के बाद बापस यहां पर आउंगा अब देखेंगे य यह ऐसे काम करता है जो कि background में automatic चलता है sensor के थुरू बहुत ही शांदर वीजयर है दोस्तों तो थेंक्यों तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको मेरे वीडियो पसंद जाओई दोस्तों अगर आपको मेरे वीडियो में कुछ कम ही है तो मुझे dislike भी का सकते है दोस्तों और अगर आप मेरे चैनल में पहली बार आए और अभी तक आपने मेरे से सब्स्राइब नहीं किया सब्स्राइब करना ना बुलें मैं ऐसे टेक्निकल वीडियो बनाता रहता हूं जो आपको फट से नोटिफिकेशन मिले और नोटिफिकेशन बेल आला इकन को भी दवाना ना बुले और मुझे इसका लिंक आपको डिफिकेशन पर मिल जाएगा तो थेंकि दो